मेडिकल होने के कितने दिन में आपका वीजा मिल गया था दस दिन में इस देस के लिए आपको आफा लेटर मिला है कतर का पता सेलरी लगा है आपका 11 प्लस 3 पुरा बताईए सबसे पहले आप अपने नाम बता दीजिए पिता जी का नाम कहां के रहने वाले हैं पुरा पता बताईए तो आपका किस ट्रेड के लिए हैं इंटर्वी जो आप दिये थे आप क्या पुछा गया था इंटर्वी में कुछ उसके बारें बताईए बनाना था तो किस देश के लिए आपको आफा लेटर मिला है कतर का कतर का कितना सेलरी लगा है आपका ग्यारा प्लस तिन पुरा बताईए ग्यारा सब बेसिक है प्लस तिनसो खाने का टूटल चौदर सो है ओवर टाइम भी है दो घंटे ओवर टाइम भी है तो यह ओफालेटर मिलने के बाद मेडिकल के लिए भेजा गया था कहां पे हुआ था आपका मेडिकल है किस दिशे के लिए पर लेटर मि टेंग सब्सक्राइब तो अभी यहां पे आपने इंटरुवी जो दिया था उसके बारे में आप कहा से कैसे पता चला था वो कुछ होताई जल्के रेस도 है मैं हो ये कम साफ है मैं है एदरबाद में लगा है तो यहां परफेट डूप आफिस के बारे में कैसे पता चला तो अभी आप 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 अपर लेटर मिल गया है ना वीजा मिल गया है पासपोर्ट दिखा दीजिए अपना यहां परफेट्ट ड्रूप आफिस क्या किया कहना चाहेंगे कि यहां पर आकर अपना कम कराई और अच्छा स्थ माएं क्या तो यहां आने में आपको दिक्त तो नहीं हुई मेडिकल से या कि काम से पहले कि वाद कोईा कि आंहिंहेंगे लिया है। पताइए कुछ? ने नहीं कोई लगनา है कुछ चाहिए है । कोई दिकत परिशानी है अथि है आपनेfach आउफस से काम करवाने और छो आपने अपना किन्ती समय दिया उसके लिए पर्फेट डूप ऊफस के तरब से बहुत बहुत धन्यवाद, बेस्ट आफ लग